विज्ञान की इस क्लास में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की क्लास एक बेसिक क्लास है आगे आने वाले टॉपिक्स के लिए, फिर वो चाहे आपका ग्राफ से रिलेटेड टॉपिक हो या आपका सेंट्रल टेंडेंसी, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, जिसमें आप माध्य, मध्यांक और बहुलांक पढ़ेंगे। इन सभी टॉपिक्स के लिए आज की क्लास एक समझ लीजिए न्यू का काम करेगी, एक बेसिक स्ट्रक्चर का काम करेगी। अगर आज की क्लास आप समझ जाते हैं, आपके दिमाग में ये चीज़ें बैठ जाती हैं, तो आगे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगा आगे के टॉपिक्स के लिए। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और समझने की कोशिश करिएगा।
आपके इस चैनल पर अब तक सोशल साइकोलॉजी, समाज मनोविज्ञान, साइकोपैथोलॉजी या मनोरोग विज्ञान, बेसिक साइकोलॉजिकल प्रोसेस, सांख्यिकी, स्टेटिस्टिक्स, रिसर्च मेथोलॉजी, शोध अनुसंधान, इन सभी से संबंधित नोट्स के वीडियोस अवेलेबल हैं।
इनके साथ साथ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस भी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी, जिसमें सोशल साइकोलॉजी से रिलेटेड, एबनॉर्मल साइकोलॉजी से रिलेटेड, पर्सनालिटी एवं मेंटल टेस्ट से रिलेटेड, स्टेटिस्टिक्स सांख्यिकी से संबंधित, रिसर्च यानी शोध से संबंधित, गाइडेंस काउंसलिंग परामर्श एवं निर्देशन से संबंधित, इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी और लास्ट में साइकोलॉजी प्रैक्टिकल से संबंधित कंप्लीट वीडियोस चैनल पर मिल जाएंगे। आपको इन वीडियोस के लिए सिर्फ यहाँ पर जो आपका वीडियो के नीचे टाइटल है, टाइटल के सामने आपको डिस्क्रिप्शन का एरो दिख रहा है, इस एरो पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आपको सभी प्लेलिस्ट के लिंक प्रोवाइड हैं। आज का टॉपिक है आपका बारंबारता। बारंबारता का अर्थ और इसके साथ साथ बारंबारता वितरण यानी meaning of frequency and frequency distribution, दोनों टॉपिक्स हम कवर करेंगे और इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हुए हैं। अगर आप अनसॉल्व उठा के देखेंगे, फिर चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी का अनसॉल्व हो, अगर आपके सिलेबस में ये टॉपिक है तो एग्ज़ाम में ये टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते ही हैं। फिर वो शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिया जाए या लॉन्ग में या वेरी शॉर्ट में। तो इस टॉपिक को चलिए स्टार्ट करते हैं और आसानी से समझेंगे इसको, जिससे कोई प्रॉब्लम ना हो, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। सबसे पहले इस वर्ड को देखते हैं। कौन सा वर्ड? बारंबारता। क्या कहा जा रहा है? बारंबारता, यानी जो चीज़ बार-बार आ रही है उसे ही हम कहते हैं बारंबारता।
अब यहाँ पर इसके अगर आप डेफिनेशन को देखें, मतलब इसके अर्थ को देखें, तो क्या बताया जा रहा है कि किसी घटना के घटने की संख्या को बारंबारता कहते हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्या करें, किसी घटना के घटने की संख्या को बारंबारता कहते हैं। मतलब कोई भी घटना है तो वो कितनी बार घट रही है, जितनी बार वो घटना घट रही है उसी को हम बारंबारता कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि मान लीजिए हम 2021 में हैं, 2021 लास्ट है अभी, और अब कोरोना का टाइम था, तो कोरोना जब से स्टार्ट हुआ 2020 से और 2021 में, तो वो कितनी बार अटैक हुआ उसका, दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी भी बार अटैक हुआ 2020 से लेके 2021 में, मान लीजिए 2020 से लेके 2021 में वो तीन से चार बार उसका अटैक हुआ। एक बार आया, फिर लगा कि अब खत्म हो जाएगा, फिर दोबारा लहर आई, फिर दोबारा लहर आई, मान लीजिए तीन बार, तीन बार मेनली तीन बार अटैक हुआ उसका। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि जो कोरोना का अटैक है उसकी जो फ्रिक्वेंसी है, उसकी जो बारंबारता है, जैसे कोरोना एक घटना हो गया मतलब, और उसकी जो आवृत्ति है वो कितनी बार आया, कोरोना कितनी बार आया, तो वो आया तीन बार। तो हम क्या कह सकते हैं कि कोरोना की जो बारंबारता है या कोरोना की जो फ्रिक्वेंसी है वो कितनी है, वो है आपका तीन। समझे? इसी तरीके से मान लीजिए कि भूकंप है, अब जैसे भूकंप आ जाए और साल में चार बार भूकंप आ गया, 2021 में जनवरी से लेके अब तक चार बार भूकंप आ गया, तो एग्जाम में पूछा जाए अगर, या ऐसे ही पूछा जाए आपसे कि जो भूकंप की बारंबारता है, जो अर्थक्वेक की फ्रीक्वेंसी है 2021 में वो कितनी है, तो हम क्या बताएंगे, वो घटना कितने बार घटी। जैसे यहाँ पर देखें क्या बताया जा रहा है कि किसी घटना के घटने की संख्या को, तो भूकंप की जो घटना है वो कितनी बार घटी, वो घटी चार बार। तो हम क्या कह देंगे कि जो भूकंप की बारंबारता है वो चार है। समझे? ये तो हो गया इन जनरल लाइफ से रिलेटेड, मतलब हमारी लाइफ से रिलेटेड कुछ टॉपिक। अब हम थोड़ा सा स्टैट में आए, उससे रिलेटेड एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए गए हैं, नाइन, टेन, फिर उसके बाद इलेवन, फिर नाइन, फिर टेन, फिर इलेवन।
फिर एट, फिर टेन, फिर सिक्स, देन अगेन टेन, फिर सेवन, फिर टेन और फिर इलेवन। तो ये इतनी संख्याएं दी गई हैं। अब अगर इन संख्याओं में पूछ लिया जाए कि जो दस है, क्या जो संख्या आपकी दस है, दस की बारंबारता कितनी है, तो दस की बारंबारता कैसे निकालेंगे? तो हम देखेंगे कि दस कितनी बार आया, तो दस एक बार आया, फिर दस दूसरी बार आया, फिर तीसरी बार आया दस, उसके बाद यहाँ पर चौथी बार आया दस और पांचवी बार, मतलब टोटल पांच बार आया दस। यहाँ पर इसको थोड़ा सा सही कर लेंगे, ये चार लिख गया है, ये चार नहीं होगा, ये क्या होगा, पाँच। कि दस कितनी बार आया, तो दस आपका इन संख्याओं में टोटल पांच बार आया है। यानी हम क्या कह सकते हैं कि जो दस इन संख्याओं में दस की बारंबारता कितनी है, वो पाँच है। इसको पाँच कर लेंगे आप लोग, ठीक है। ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है नोट्स बनाते टाइम। तो दस की बारंबारता कितनी हो गई, दस कितनी बार आया है, पांच बार, यानी दस की बारंबारता पाँच है। इसी तरीके से अगर हम देखें नाइन नंबर, तो नाइन कितनी बार आया है, नाइन देखा जाए तो नाइन आया एक बार और उसके बाद दूसरी बार, फिर आगे नौ नहीं आया है। तो नौ की बारंबारता, अगर इन संख्याओं में नौ की बारंबारता देखें तो नौ की बारंबारता है दो, ठीक। अब आपके लिए यहाँ पर क्वेश्चन है, आप कमेंट में मुझे बताइएगा कि जो ग्यारह नंबर है, नंबर इलेवन है, उसकी बारंबारता कितनी है, ये मुझे आप कमेंट में बताएंगे, ठीक। तो अब आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि बारंबारता कहते किसे हैं। मतलब किसी भी घटना के जो उस घटना के घटने की संख्या होती है उसी को हम बारंबारता कहते हैं। तो आइए अब एक परिभाषा देखते हैं हम। ये परिभाषा दी गई है चैपलिन के द्वारा, चैपलिन 1975। चैपलिन क्या बताते हैं, चैपलिन ने भी वही चीज़ बताया है कि जो बारंबारता है, कोई प्राप्तांक या घटना जितनी बार घटती है उसकी संख्या को बारंबारता कहते हैं। सेम चीज जो अभी आप तक आपने समझा, वही चीज चैपलिन ने भी यहाँ पर बताया है कि कोई घटना है या कोई नंबर है वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, जितनी बार घटना, घटना का मतलब है कि रिपीट होना, आना, दोबारा फिर वापस आना, तो कितनी बार वो चीज़ वापस आ रही है उसी चीज़ को हम, हम बारंबारता कहते हैं। ठीक है, अब आई थिंक आपको क्लियर हो गया कि बारंबारता क्या है। अब मान लीजिए कि ये क्वेश्चन आ गया एग्जाम में, अगर ये क्वेश्चन आएगा, अगर यही पूछा जाएगा कि बारंबारता क्या है, तो जहाँ तक ही ये क्वेश्चन आपका आएगा वेरी शॉर्ट में। अब वेरी शॉर्ट में आएगा तो आपको 30 वर्ड में लिखना रहेगा, आप लिख दीजिएगा, क्वेश्चन लिखिएगा, मतलब क्वेश्चन नहीं आंसर लिखिएगा। आंसर क्या लिखेंगे आप कि किसी घटना के घटने की संख्या को हम बारंबारता कहते हैं, या इसके साथ साथ आप उसमें आगे लिख देंगे कि चैपलिन ने बताया है कि कोई प्राप्तांक या घटना जितनी बार घटती है तो वो कितनी बार घटी है उसकी संख्या को हम बारंबारता कहते हैं। और अगर आप थोड़ा सा और इम्प्रूव करके लिखना चाहते हैं तो आप क्या करिएगा, उसके साथ साथ आप एक एग्जाम्पल भी लिख दीजिएगा। जैसे ऐसे ही कुछ नंबर्स लिख दीजिएगा और कोई एक डिजिट को कई बार लिख दीजिएगा और उसमें बता दीजिएगा कि जैसे दी गई संख्याओं में, जैसे यहाँ पर देखें तो दी गई संख्याओं में जो नंबर 10 है अगर उसकी बारंबारता को देखा जाए तो वो टोटल 5 बार आया है, तो इसलिए उसकी बारंबारता 5 हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इसका आंसर देंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। अब ये हो गई बात बारंबारता की, ठीक है, कि बारंबारता किसे कहते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि बारंबारता वितरण, जो बारंबारता आया उसका हम वितरण कैसे करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करते हैं। जैसे पहले एग्जांपल देखिए आप कि यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर जैसे 11 है, नंबर दिए गए हैं 11, 12, 13, 14, 10, 9, 8, फिर 9, फिर 15 दो बार, फिर 14, फिर 11 है, फिर 12, फिर से 12, फिर 14। मतलब यहाँ पे जो नंबर्स हैं वो कई कई बार रिपीट हुए हैं। तो अब वैसे अगर आप लिखेंगे तो उसमें बड़ा, अगर ऐसे आपको लिखना होगा कि इन सबका आप लिखें वितरण कैसे करेंगे, तो वितरण करना क्या है, आपको बताना एक तरीका। यहाँ पर देखें, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि बारंबार बारंबारता वितरण वह प्रविधि या टेक्निक, या जिसे विधि भी कह सकते हैं, कि एक ऐसी विधि है या ऐसी टेक्निक है जिसके द्वारा बारंबारता को संख्या के रूप में हम प्रस्तुत करते हैं। मतलब जो चीज़ रिपीट हो रही है उसको हम नंबर्स के रूप में लिखते हैं। समझे बात को? अभी केवल इतना ही देखिएगा, आगे मत पढ़िएगा, आगे पढ़ेंगे तो कंफ्यूज होंगे। इतनी चीज़ों को ध्यान दीजिए कि यहाँ पर बताया जा रहा है बारंबारता वितरण वह प्रविधि या विधि है जिसके द्वारा बारंबारता को संख्या के रूप में हम प्रस्तुत करते हैं।
अब नीचे आ जाएं आप, जैसे यहाँ पर ये सारी संख्याएं हैं, अब इनको हमें बारंबारता के रूप में प्रस्तुत करना है, तो कैसे प्रस्तुत करेंगे? तो इसके लिए मान लीजिए हमें देखना है, इसकी कई तरीके होते हैं, पहले एक सिंपल सा तरीका देखते हैं। मान लीजिए हमें किसका चौदह का बारंबारता निकालना है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम लिख देंगे एक तरफ चौदह और फिर डैश करके यहाँ पे हो गया, ये क्या है, ये है नंबर, और बारंबारता को हम इंग्लिश में किस नाम से जानते हैं, फ्रीक्वेंसी। बारंबारता को आप आवृत्ति भी कह सकते हैं। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि बारंबारता को आप आवृत्ति भी कह सकते हैं। आवृत्ति का मतलब भी होता है कि कितने बार वो चीज़ आई। तो नंबर लिया हमने 14 और हमें इसकी फ्रीक्वेंसी देखना है, तो फ्रीक्वेंसी देखें तो 14, जैसे यहाँ पर एक बार 14 आया तो हम यहाँ पर एक लिख दिए, फिर दोबारा तो यहाँ पर एक लाइन और खींच दिए, फिर 14 यहाँ पर भी है तो एक लाइन और खींच दिए। तो टोटल देखा जाए तो टोटल तीन बार आपका 14 नंबर आया है। तो 14 की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, तीन हो गई। फिर इसको ऐसे कट कर देते हैं, ठीक। तो अब ये देखें, ये एक विधि है। कैसी विधि है? बारंबारता को लिखने की विधि है। और यहाँ पर बारंबारता वितरण क्या होता है, तो आप देखिए यहाँ पर क्या बताया गया है कि बारंबारता वितरण एक विधि है जिसके द्वारा हम बारंबारता को संख्या के रूप में लिखते हैं। तो सेम चीज आपने यहाँ पर लिख दिया, चौदह तीन बार आया लिख दिया आपने। इसी तरीके से अगर आप मान लीजिए देखना चाह रहे हैं बारह को, नंबर ट्वेल्व, अब बारह का बारंबारता कितना होगा, तो बारह एक बार आया, फिर उसके बाद बारह दो बार आया, फिर तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, एक दो तीन चार और पाँच, पांच लाइन आपने खींच दिया, यानी बारंबारता कितनी हो गई, पांच हो गई इसकी। ये समझ में आ गया ना आपको। ये एक विधि है, ये एक विधि है जिसके द्वारा हम बारंबारता लिखते हैं, बारंबारता का वितरण करते हैं। इसके अलावा कुछ और भी विधियां हैं जिनके द्वारा हम बारंबारता वितरण करते हैं। अब लेकिन उसके पहले हम यहाँ पर आगे देखते हैं क्या बताया जा रहा है। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया कि बारंबारता वितरण क्या होता है। एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा हम बारंबारता में जो नंबर्स आए हैं, वो घटना कितनी बार घटी है, उस चीज़ को लिखते हैं। अब उसके आगे देखें, यहाँ प्राप्तांकों के प्रसार तथा अथवा वर्ग के अनुसार बारंबारता का वितरण किया जाता है। अब प्राप्तांकों का प्रसार तथा वर्ग, वर्ग ये क्लास, ये जिस क्लास में आप पढ़ते हैं वो वाला वर्ग नहीं है, यहाँ पर वर्ग का मतलब दूसरा हुआ, अभी बताते हैं। तो इसको एक लाइन इसको फिर से देखें, यहाँ पर क्या बताया जाए कि यहाँ प्राप्तांकों के प्रसार यानी दो नए वर्ड आपको मिल रहे हैं। आप अगर ध्यान दें तो यहाँ पर दो नई वर्ड आपको देखने को मिल रहे हैं। एक वर्ड है आपका प्रसार और दूसरा वर्ड है आपका क्लास। यहाँ पर प्रसार अथवा क्लास के यानी वर्ग के अनुसार बारंबारता का वितरण किया जाता है, जिससे ये जिससे होगा, जिससे पता चलता है कि किस वर्ग में घटना की कितनी संख्या अथवा कितनी बारंबारता है। मतलब इसके द्वारा क्या पता चल रहा है कि पहले तो जैसे वर्ग बना लेना है। यहाँ पर क्या किया गया है कि जो प्राप्तांक है उसको प्रसार अथवा वर्ग के अनुसार बारंबारता का वितरण करना है। तो प्राप्तांक, प्रसार और वर्ग के अनुसार वितरण करना है। अब हमें वर्ग बनाना पड़ेगा। तो वर्ग थोड़ा सा मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, फिर नेक्स्ट क्लास में हम वर्ग कैसे बनाते हैं उसको डिटेल में बताएंगे। पहले आप देखें कि प्रसार कैसे निकालते हैं। तो प्रसार निकालने का एक फॉर्मूला होता है। प्रसार का फॉर्मूला क्या है, यहाँ पर जो आपका हाईएस्ट स्कोर है, high score minus low score. अब ये दोनों चीजें आपकी ब्रैकेट में होंगी, high score minus low score then then plus one. ये किसका फॉर्मूला है, ये आपका प्रसार का फॉर्मूला है। यहाँ पर जो रेंज है ना, ये रेंज का फॉर्मूला है। प्रसार का फॉर्मूला क्या होता है, high score minus low score plus one. तो यहाँ पर देखिए तो हाई स्कोर कितना है, सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्कोर पंद्रह है, पंद्रह से बड़ी कोई संख्या है नहीं। हाई स्कोर आपका कितना हो गया, पंद्रह, पंद्रह से बड़ी कोई संख्या यहाँ पर नहीं है। <coughs> और लो स्कोर कितना है आपका, लो स्कोर है आपका चार। तो यहां पर देखें तो हाई स्कोर के नीचे आप क्या लिख देंगे, पंद्रह माइनस चार, सॉरी चार। अब ये ब्रैकेट में रहेगा।
फिर हमें क्या करना है, प्लस वन, तो पंद्रह माइनस चार। अब इसको देखेंगे अगर आप तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पंद्रह माइनस चार, अब ये आ जाएगा आपके ग्यारह, ग्यारह, ग्यारह रहेगा आपका ब्रैकेट में, क्योंकि पंद्रह में से चार गए तो ग्यारह बचा, और साथ में प्लस वन, तो टोटल आपका हो गया बारह। तो आपका रेंज कितना आ गया, बारह आ गया रेंज आपका। तो यहाँ पर आपने देखा कि प्रसार कैसे निकालते हैं, ठीक है। प्रसार क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि प्रसार कहते किसे हैं। तो प्रसार का मतलब क्या होता है, अगर आप थोड़ा सा सिंपल लैंग्वेज में देखें तो प्रसार का मतलब होता है फैलाव, कितना फैला हुआ है, चीजें कितनी फैली हुई है, कितना प्रसार है। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखा जाए तो चार से लेकर चीजें कहाँ तक फैली हुई हैं, चार से और पंद्रह तक फैली हुई हैं, ठीक। और इनका जब प्रसार निकाल निकाला गया तो प्रसार निकल के आया बारह। इसी तरीके से हम क्लास भी निकालेंगे। मतलब यहाँ पर ये समझिए कि जो आवृत्ति वितरण है, अभी केवल इतना ही समझिए आप, ये सारी चीजें हम अगली क्लास में डिटेल में समझेंगे। अभी सिर्फ इतना समझिए कि आवृत्ति वितरण जो विधि है उसके द्वारा हम बारह बारंबारता वितरण को संख्या के रूप में प्रस्तुत करते हैं, और वो संख्या के रूप में कैसे प्रस्तुत करते हैं, क्योंकि ऊपर तो आपने देखा एक छोटा सा एग्जाम्पल था तो आप आसानी से उसको प्रस्तुत कर ले गए, लेकिन यहाँ पर इतने नंबर हैं, मान लीजिए ऐसे ही अभी कम से कम तीस चालीस नंबर हो तो वहाँ पर फिर थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो उस सिचुएशन में हम बारंबारता निकालने के लिए क्या करते हैं, हम प्रसार और क्लास में उनको डिस्ट्रीब्यूट करके प्रसार और क्लास के माध्यम से हम बारंबारता वितरण को निर्धारित करते हैं। समझ में आ गया इतना? अभी के लिए बस इतना ही काफी है आपके लिए कि बारंबारता वितरण वह विधि है जिसके द्वारा हम बारंबारता को संख्या के रूप में प्रस्तुत करते हैं, और यहाँ पर प्राप्तांकों के प्रसार अथवा वर्ग के अनुसार बारंबारता का वितरण किया जाता है, जिससे यह पता चलता है कि किस वर्ग में कितनी बार घटी है संख्या, मतलब कोई नंबर कितनी बार आ रहा है वर्ग में। तो जब हम नेक्स्ट क्लास में वर्ग पढ़ेंगे तब उस चीज़ को वहां पर समझ जाएंगे। अब एक डेफिनेशन भी देख लीजिए कि मान लीजिए एग्जाम में पूछ लिया गया कि बारंबारता वितरण किसी किसे कहते हैं, तो आप वहां पर अगर एक किसी साइकोलॉजिस्ट के द्वारा डेफिनेशन दी गई है उसको लिखेंगे तो थोड़ा सा इफेक्ट ज़्यादा पड़ेगा एग्जामिनर के ऊपर। तो चैपलिन ने क्या बताया कि बारंबारता वितरण से प्राप्तांकों के दिए गए वर्गांतर, वर्गांतर वही चीज, वर्गांतर एक तरीके से हम वर्ग को ही, क्लास इंटरवल को वर्गांतर कहते हैं। तो वर्गांतर या प्रसार में पड़ने वाली घटनाओं की संख्या का बोध होता है। सेम परिभाषा है जो ऊपर दी गई है, वैसे ही मिलती जुलती परिभाषा है। यहाँ पर आपको एक नया वर्ड और देखने को मिला, वर्गांतर। इसको भी हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम प्रसार, क्लास और वर्गांतर, इन तीनों चीजों को समझेंगे। तो समझ में आ गया चैपलिन की परिभाषा, बारंबारता वितरण से प्राप्तांकों के दिए गए वर्गांतर या प्रसार में पड़ने वाली संख्याओं की संख्या का बोध होता है, पड़ने वाली घटनाओं की संख्या का बोध होता है। ठीक, यहाँ पर आगे देखें तो आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि बारंबारता वितरण को दिखाने के लिए, दिखाने वाली तालिका को हम बारंबारता वितरण तालिका भी कहते हैं। तो ये चीजें, तालिका, प्रसार, क्लास और वर्गांतर, ये सारी चीजें हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, क्योंकि आज ही के क्लास में अगर हम सब कुछ कवर करने की कोशिश करेंगे तो फिर ऊपर से चली जाएंगी चीजें। तो आज की क्लास में आपने कितनी चीजें देखी? आपने देखा कि बारंबारता क्या है, या जिसे हम आवृत्ति कहते हैं और इंग्लिश में इसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं, और इसके साथ साथ बारंबारता वितरण क्या है। तो हम नेक्स्ट क्लास में, कल की क्लास में जानेंगे कि आपका वर्ग क्या होता है, प्रसार क्या होता है। प्रसार तो कुछ हद तक आप समझ ही गए हैं, और इसके साथ साथ वर्गांतर क्या है और हम कैसे वर्ग बनाते हैं, इन सबको हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।